So guys, इस लेक्चर में हम लोग सीखेंगे एक रैंडम शेप अगर आपके सामने रहेगा जिसपे चार्ज, एक रैंडम कंडक्टर आपके सामने रहेगा जिस पर चार्ज रहेगा, उस चार्ज कंडक्टर की वजह से उसके सरफेस पर कितना Force एक्सपीरियंस होता है। ये देखिए, मैंने एक चार्ज कंडक्टर बनाया है, इसमें से एक छोटा सा एरिया को मैंने हाईलाइट किया क्योंकि यही प्रोसीजर से हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, ये चीज तो आपको भी पता है। अब चार्ज कंडक्टर पे अगर सेंटर पे चार्ज डाल दिया तो ऑटोमेटिकली वो चार्जेस रिपेल होकर सरफेस पे चले जाएंगे, इसी वजह से मैंने चार्जेस जो बनाया है वो सरफेस पर बनाया है। जो भी छोटा सा एरिया मैंने कंसिडर किया, let me call that area as DS। जो भी चार्ज रहेगा इस एरिया पर, let me call that charge as dQ। अब आपको तो पता है कि हर एक पीस ऑफ चार्ज के वजह से कुछ ना कुछ तो Electric Field होता है। अब यहां पर भी इस पीस ऑफ चार्ज के वजह से भी कुछ ना कुछ तो Electric Field होगा। Let me call that Electric Field because of this piece of charge as E1। Let me point out two different points, एक पॉइंट जस्ट बाहर, मतलब इस सरफेस के जस्ट बाहर, और दूसरा पॉइंट सरफेस के जस्ट अंदर। अब जस्ट बाहर इस पीस के वजह से, डीएस के वजह से या फिर डीक्यू के वजह से जो भी Electric Field होती है, let me call that Electric Field as E1। Similarly dQ की वजह से जो भी Electric Field जस्ट अंदर होगी वो भी क्या होगा, वो भी E1 ही होगा। द ओनली डिफरेंस इज उसका डायरेक्शन कैसे होगा, अंदर की तरफ होगा। अब जो बचा हुआ पीस रहेगा, इस बचे हुए पीस को अगर तुमने सेपरेटली देख लिया, so it's like this, so it's an open piece जहां से मैंने डीक्यू को सेपरेट कर दिया। डीक्यू को सेपरेट करने का जो भी बचता है, अभी आपको भी पता है कि यहां पर क्या होगा, ऊपर वाले चार्जेस की वजह से Electric Field नीचे होगा, नीचे वाले चार्जेस की वजह से Electric Field ऊपर होगा अंदर की तरफ, जिस वजह से ये लोग दोनों कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन यहां के जो चार्ज की वजह से जो भी Electric Field होगा राइट हैंड साइड के तरफ, यहां पर ऐसा कोई चार्ज है नहीं क्योंकि मैंने उसको रिमूव किया, मतलब सिर्फ मैं सेकंड पीस को कंसिडर कर रहा हूं, यहां पर ऐसा कोई चार्ज नहीं जो इसको कैंसिल करेगा। That means this electric field will continuously travel from inside to outside if there is no charge present over here. मतलब बचे हुए पीस की वजह से अगर मैंने कंसिडर किया तो Electric Field, चलो उसको मैं E2 बुला देता हूं, वो अंदर भी राइट हैंड साइड की तरफ डायरेक्ट करेगा, बाहर भी राइट हैंड साइड की तरफ डायरेक्ट करेगा E2। अब आपको तो पता है कि कोई भी कंडक्टर के अंदर Electric Field जो होता है, Electric Field इनसाइड जो होता है हमेशा ही जीरो होता है। अब यहां पर आपने देखा होगा Electric Field इनसाइड को मैंने एक और तरीके से रिप्रेजेंट किया, that is represented as E1 minus E2, minus Q डाला है क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में है, बट अंदर तो हमेशा जीरो रहता है, which means मैं बोल सकता हूं Electric Field इस छोटे से पीस की वजह से जितना भी होगा और इस बड़े से पीस की वजह से जितना भी होगा वो दोनों क्या होगा, सेम होगा। आप सोचोगे ऐसे पॉसिबल ही कैसे होता है? सी, रीजन बहुत सिंपल है, बड़े से पीस का वो पूरा का पूरा Electric Field इफेक्टिव नहीं हो रहा बिकॉज यहां पर आप देख रहे हो इतने बड़े पीस का Electric Field इतने बड़े पीस के Electric Field से कैंसिल हो रही है। So that is the reason why सिर्फ ये छोटा सा पीस जो है ना इसी का Electric Field आगे की तरफ इफेक्टिवली बढ़ रहा है। इसी वजह से मैं बोल रहा हूं बड़े, इस बड़े पीस का electric, total Electric Field and छोटे छोटे पीस का total Electric Field will be same.
एनीवे, अब बाहर की अगर बात करें, कोई भी रैंडम कंडक्टर होगा तो रैंडम कंडक्टर के जस्ट बाहर Electric Field होता है। हमने सीखा है कि Electric Field just outside any random conductor is equal to sigma upon epsilon. तो वही लॉजिक आपको यहां पर भी लग-, लगाना है, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन करना है। अब देखेंगे बाहर का तो Electric Field जो मैंने बताया है दोनों E1 E2 दोनों सेम डायरेक्शन पे है, which means यहां पर मैं E1 plus E2 लिखूंगा। अब आपको तो पता है कि E1 और E2 दोनों सेम ही है। एक काम करता हूं, इसको मैं एक और तरीके से लिखता हूं, it will be written as 2 times E2, which means E2 का एक्सप्रेशन मैंने अभी अभी डिराइव किया सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन। रखते हैं इसको एज इट इज। अब हम मेजरली यहां पर क्या फाइंड करने के लिए आए हैं? मेजरली हम आए हैं फाइंड करने के लिए Force. चलो ठीक है, ट्राई करते हैं Force फाइंड करने के लिए। मैं सेम फ्रेम में रखने की कोशिश कर रहा हूं, तो बाकी का यहां पर लिखता हूं। तो Force अगर आपको फाइंड करना है, Force किसकी वजह से फाइंड करना है? सी बेसिकली मुझे फाइंड करना है Force इस पर्टिकुलर एरिया पर कितना है, वो फाइंड करके देखते हैं। तो Force इस पर्टिकुलर एरिया पर होगा तो क्यों होगा? सीधी सी बात है, इस एरिया को छोड़कर बचे हुए चार्जेस के वजह से जो भी Electric Field होगा वो Electric Field इस एरिया से भी तो पास हो रही है। तो डेफिनेटली Electric Field जहां पर भी होती है वहां पर जो भी चार्ज प्रेजेंट होती है वो चार्ज एक Force एक्सपीरियंस करती है। वो Force का एक्सप्रेशन होता है। हमें पता है कि electric field is also called as, हमें पता है कि electric field is also called as force per unit, force per unit charge. तो वो लॉजिक से अगर देखा जाए तो force experienced by this dQ will be equal to, charge को इस तरफ लेके आऊंगा, charge multiplied by electric field. इस, अ, एरिया के ऊपर का चार्ज होता है dQ, इस एरिया को छोड़कर जो भी अ-, दूसरे एरिया ने Electric Field दिया है वो है E2, तो E2 लिखूंगा। एक बात समझ में रखना, दिमाग में रखना, यहां पर कभी भी E1 नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? E1 dQ ने खुद ने जनरेट किया है। सी Force कभी भी जो चार्ज Electric Field जनरेट कर रही है उसका खुद का Electric Field खुद के ऊपर Force नहीं देता कभी भी, हमेशा दूसरे का Electric Field एक पर्टिकुलर चार्ज के ऊपर Force देता है। देयरफॉर E2 ही हमेशा dQ के ऊपर Force देगा। अब dQ के जगह पे हम लिख सकते हैं, अब हमें अच्छे से पता है कि जो सिग्मा होती है, सिग्मा होता है dQ upon ds। ds को इस तरफ लेके आएंगे तो सिग्मा मल्टीप्लाइड बाय ds आएगा यहां पर, किसके जगह पे? dQ के जगह पे। एंड E2 के जगह पे मैं लिख सकता हूं जो मैंने अभी भी डिराइव करके रखा है, सिग्मा अपॉन 2 एप्सिलॉन। तो सिग्मा सिग्मा दोनों कंबाइन हो जाएगा, sigma square upon 2 epsilon multiplied by ds will be equal to force. अब this is the force experience along the area, मतलब सिर्फ इस पर्टिकुलर एरिया पर जो Force एक्सपीरियंस हुआ है दैट इज दिस एक्सप्रेशन। अब अगर किसी ने पूछा है कि how much is the overall force per unit area experienced throughout the surface of conductor, तो उसके लिए भी जवाब बहुत इजी है। मतलब स्मॉल एफ पूछ रहा है वो लोग, small F is equal to capital F upon force per unit area बोला है, तो कैपिटल एफ अपॉन डीएस लिखेंगे। डीएस को अगर नीचे लेके आएंगे तो बचेगा हमारे पास सिग्मा स्क्वायर अपॉन 2 एप्सिलॉन।
This is your answer. इसमें से एक बात क्लियर हो जाता है, since epsilon is constant, since 2 is constant, जितना ज्यादा सिग्मा होगा उतना ही ज्यादा Force होगा। That means force is directly proportional to sigma square. उसके बाद हम सीखेंगे कि उसी चार्ज सरफेस पर पोटेंशियल Energy कितना होता है या फिर Energy Density कितना होता है। Let's learn. अब सेम चार्ज सरफेस वापस बना रहा हूँ और shape is not a big deal, so it's random shaped conductor. Conductor है इसलिए चार्जेस सारे के सारे बाहर आ जाएंगे। Let me consider, ये एक एरिया मैं कंसिडर कर रहा हूँ, जैसे कि हर बार हम कंसिडर करते हैं एक पीस ऑफ एरिया कंसिडर करते हैं। ये एरिया का वैल्यू है ds as usual. अब सीधी सी बात है, ये लोग सब लोग मिलके इसको कुछ ना कुछ तो Force दे रही है। That means there is some amount of, फिर भी ये वहां पर रुक रही है, that means there is some amount of energy stored in this particular area. अब let us consider अगर ये अटैचमेंट नहीं होता तो ये बाकी के पीस ऑफ Electric Field की वजह से जो भी चार्जेस, जो भी Force एक्सपीरियंस हो रही थी, इस वजह से let me consider कि इसने थोड़ा सा डिस्प्लेस किया होगा। अगर डिस्प्लेस किया होता तो जितना डिस्प्लेस करेगा उतना उसका Energy लूज करेगा। अगर हमने वापस उसको वही जगह पे लेके गया तो वापस उतना ही Energy वो गेन करेगा। So this area is ds and this particular displacement, let me call that particular displacement as dl. ds is area and dl will be the length which is displaced. अब हमें पता है कि जो भी सी हमें बेसिकली क्या पता करना है, Energy पता करना है। Energy पता करना है तो आपको वर्क निकालना पड़ेगा। वर्क बेसिकली क्या होता है, Force इनटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट यहां पर इस केस में कितना होगा, डीएल होगा। Force का एक्सप्रेशन हमने थोड़ी देर पहले ही डिराइव किया था, it was sigma square upon 2 epsilon ds. ये होगा Force का expression. Then displacement dl, ds होता है एरिया, dl होता है लेंथ, एरिया इंटू लेंथ हो जाएगा volume. So sigma square upon 2 epsilon multiplied by volume, dV is the change in volume. So इतना चेंज इन वॉल्यूम होने के लिए इतना सा वर्क करना पड़ा, dW का वर्क करना पड़ा। सो ये जो भी वर्क होता है यही वर्क तो हम लोग Energy के टर्म्स में भी कैटेगराइज करते हैं। Therefore the potential energy stored will be equal to sigma square upon 2 epsilon multiplied by dV, where dV will be the change in volume and du will be the change in energy. अब ये dV को अगर नीचे लेके आया, सो हमें मिल जाएगा du. See, this is the expression for energy for a particular volume. Volume को अगर नीचे लेके आया, so I'll be getting sigma square upon 2 epsilon. This will be the expression for energy per unit volume, that is nothing but energy density. And आप एक चीज जरूर जरूर याद रखना, since we know that E is equal to sigma upon epsilon, यहां पर Sigma can be written as E epsilon, इसको अगर यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दिया, du by dv will be equal to 1 by 2 as it is आएगा। सिग्मा स्क्वायर के जगह पे लिखूंगा ई स्क्वायर इप्सिलॉन स्क्वायर, एक इप्सिलॉन कैंसिल हो जाएगा तो एक इप्सिलॉन बचेगा और ई स्क्वायर बचेगा। This will be the, this will be another expression for energy density. And आप अगर ध्यान देंगे sigma upon 2 epsilon energy density का भी एक्सप्रेशन है, at the same time force per unit area का भी expression sigma square upon 2 epsilon है। सो दोनों का एक्सप्रेशन सेम है यहाँ पर। दैट मीन्स अगर half epsilon E square energy density के लिए यूज किया जा सकता है, which means half epsilon E square यहाँ पर भी यूज किया जा सकता है Force पर यूनिट लेंथ के लिए भी, इवन यहाँ पर भी यूटिलाइज किया जा सकता है half epsilon E square ds. So this is the theory about अगर एक कंडक्टर रहेगा, कंडक्टर चार्ज रहेगा तो चार्ज कंडक्टर के वॉल्स कितने Force एक्सपीरियंस करते हैं, प्लस चार्ज कंडक्टर के वॉल्स के Force की वजह से उसमें कितना पोटेंशियल Energy या फिर कितना Energy Density होता है। Thanks a lot.